Hello friends, welcome back to my new vlog. So first of all happy Dhanteras and choti Diwali to all. Actually जो ये vlog है ये धनतेरस और choti diwali दोनों का कंबाइंड vlog है। मैं धनतेरस का शाम से शूट करूँगी, इवनिंग से, क्योंकि देखो सुबह तो साफ़ सफाई चल रही है घर की, तो उसको तो मैं क्या ही शूट करूँ। और बाकी choti diwali का ये कंबाइंड vlog है। choti diwali के दिन हम जो पहाड़ी लोग हैं, हाँ, हम लोग बग्वाल भी मनाते हैं। ये उत्तराखंड का एक ट्रेडिशन है जो गांव में स्पेशली मनाया जाता है। सो, इस बार मैं फ़र्स्ट टाइम बनाऊंगी। वैसे मम्मा बनाती है, बट इस बार ख़ास ये है कि सारी प्रिपरेशन मैं करूंगी और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसे फ़र्स्ट टाइम खुद से ट्राई करने के लिए, खुद से सेलिब्रेट करने के लिए। मुझे मतलब मैं इतनी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ ना, मैं पूरे दो तीन हफ्ते पहले से ही लगी हुई थी, मम्मा मुझे बग्वाल बनाना है, बग्वाल बनाना है, इस बार मैं ही बनाऊंगी। सो, बने रहना वीडियो में आगे तक कि मैं किस तरह से इस बग्वाल को फर्स्ट टाइम बनाऊंगी, क्या मैं सही कर, तरीके से कर पाऊंगी या नहीं कर पाऊंगी। जितना मुझसे हो सकेगा मैं बिल्कुल ट्राई करूंगी, क्योंकि देखो पहाड़ों और यहाँ नीचे में काफ़ी डिफरेंस हो जाता है, बट मैं अच्छे तरीके से सब कुछ मैनेज करूँगी, कोशिश करूँगी। सो बने रहना वीडियो में आगे तक, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है आप लोगों को।
धनतेरस की शाम को हम अपने घर को डेकोरेट कर रहे थे। यहाँ पे हम लड़ियाँ लगा रहे थे। यहाँ पे आज मेरे भैया लोग आ रखे थे घर में लड़ी लगाने के लिए। यहाँ पे भैया लड़ियाँ लगा रहे थे और सच में इस बार ना हम नई लड़ियाँ ला रखे थे, येलो कलर की, बहुत ही सुंदर सी। एक्चुअली येलो कलर की लड़ियों में ना फेस बहुत ज़्यादा ब्राइट आता है और फोटोज अच्छी आती हैं। यहाँ नीचे मेरी मम्मी खड़ी हुई थी जो कि हमें डायरेक्शन दे रही थी कि हम लाइट सही लगा रहे हैं या गलत। और आज धनतेरस के दिन बहुत ज़्यादा ठंड थी, आपको दिख रहा होगा कितनी ज़्यादा हवा चल रही है छत में। आज अचानक से मौसम बदल गया था, बारिश वाला मौसम हो रखा था, बट फिर भी सभी के सब अपने छत में लाइट्स लगा रहे थे। और आज तो मैंने भी स्वेटर पहनी हुई थी, मुझे भी बहुत ठंड लग रही थी। और फाइनली इतनी मेहनत करने के बाद हमारी यहाँ पे लाइट्स तैयार थी। इस बार जो ये लाइट लगाने का आइडिया था ये सब मेरा था। और साथ ही यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा सनसेट हो रहा था। और तभी यहाँ पे मेरी बहन चाय लेके आ गई।
कन्नू यहाँ पे दिखा। आना vlog में ना अच्छी लग रही, सुंदर लग रही, देखना देखा। चाय ले, चाय लो। अरे रख, ले लूंगी, तू दे भैया को दे। भैया यहाँ रख दो। शौर्य फुटबॉल उधर ही खेल, सबकी चाय इधर ही है क्योंकि। बेबी रख देना।
अंधेरा हो गया था और ये था मेरे घर का ओवरऑल लुक। बहुत ही प्यारा लग रहा था मेरा घर।
शाम का समय हो गया था और दिया लगाने की भी बारी आ गई थी तो मैं यहाँ पे अपनी बहन के साथ दिया जला रही थी और मेरी बहन यहाँ पीछे से मस्ती कर रही थी।
हाँ बेबी आरती ले लो। हंसो मत मुझे मुझे भी चलाना।
सो, आज है धनतेरस और हमने भी थोड़े बहुत ही दिए जलाए हैं। और अब मैं shopping करने जाऊंगी अपनी बहन के साथ मम्मी और के साथ। वही मम्मी और के साथ shopping करने का अलग ही मज़ा है। और आज मैं फ़र्स्ट टाइम ऐसे <laughs> बाहर सब लोगों के सामने vlog शूट कर रही हूँ। वैसे तो और टाइम करती रहती हूँ बट फिर भी और बहुत ज़्यादा हल्ला है। कल तो कुछ ज़्यादा ही हल्ला होगा। पीछे आपको मेरी मम्मी की आवाज़ आई रही होगी। सो, ये लोग पहले जा रहे हैं हम इन्हें बाद में मिलेंगे मार्केट में। ओ देखो खाना बाद में बनाएँगे भागो। सामान लेके आ जाना। आ रही हूँ मैं मार्केट आपके पीछे। तब। हम्म हम्म ठीक है ठीक है ठीक है। So I am waiting for Diwali after so long finally परसों diwali अब बहुत मज़ा आने वाला है। और मेरे जितने भी फ्रेंड्स देहरादून में हैं सबके सब घर आ चुकी हैं। और बस कल हम सब मिलेंगे साथ में। पहले choti Diwali सेलिब्रेट करेंगे, फिर बड़ी diwali तो हम सेलिब्रेट करते ही हैं। म्यूज़िक लगाएँगे, डांस होगा। और यही, इसी लड़ी के नीचे ही हम सब कुछ प्रोग्राम करेंगे, जो भी हम डिसाइड करेंगे। इस बार मैंने स्पेशली ये लड़ियाँ इससे लगाई हैं कि मुझे था कि यार फ़ोटो शूट करना है diwali में। आज तक मैंने कभी diwali में इतना अच्छा फ़ोटो शूट नहीं किया है। सो स्पेशली मैंने इसी बार इसी diwali में ये येलो कलर की लड़ियाँ ली हैं जो आपको पीछे दिख रही होंगी। जस्ट because of की फेस देखो कितना अच्छा आ रहा है, एकदम क्लीन सा है। तो इसीलिए मैंने ये लड़ियाँ सब चूज़ की थी। और फाइनली ये सब हमने मेहनत से लगाई होंगी। आपने देख ही लिया होगा। ये सब हमने अपने भैया और के साथ ही लगाई थी मेहनत से। सो, मिलते हैं मार्केट में। अभी मैं जा रही हूँ मार्केट।
मार्केट जाने से पहले हम गए थोड़ी पेट पूजा करने के लिए, क्योंकि आज हमने लंच नहीं किया था और हमें बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। हमने यहाँ पे अपना ऑर्डर दे दिया था, हमने ऑर्डर किया था पिज़्ज़ा और जब तक हमारा ऑर्डर आता हम यहाँ पे टाइम पास कर रहे थे।
इतना फ़ोन नहीं हिलाते हैं। देख हम ट्विंस लगते हैं।
We are twins.
लगते थे अब मैं मोटी हो गई हूँ।
Two twins.
चल बक।
पेट पूजा करने के बाद हम चले गए थे मार्केट की तरफ shopping करने के लिए। मार्केट में बहुत ही ज़्यादा रौनक हो रही थी, आपको दिख ही रहा होगा, और बहुत ही ज़्यादा भीड़ भी थी यार। और मार्केट में मुझे मेरी मम्मी और दी लोग मिल गए थे। मम्मी यहाँ सामान लेने आई थी, झाड़ू वगैरह, बट मैं तो मार्केट अपना सामान लेने आई थी। यहाँ पे बहुत सारी रंगोली रखी थी, बट मैंने रंगोली ली नहीं क्योंकि ऑलरेडी मेरे पे पहले की रंगोलियाँ बची हुई थी। मैंने यहाँ से बस ली फ्लोटिंग कैंडल्स। एक्चुअली मैं यहाँ पे फ्लोटिंग कैंडल्स लेने ही आई थी। कैंडल्स लेने के बाद यहाँ पे मम्मी लोग फ्लावर्स लेने लग गए थे, घर के डेकोरेशन की चीजें लेने लग गए थे। घर जाते वक्त मुझे यहाँ पे मेरा ट्यूशन का स्टूडेंट मिल गया था, जिसके फेस में पेंटिंग कर रखी थी, मास्क बना रखा था।
ये क्या है, ये मुंह में क्या लगा के घूम रहा, बंदर से लग रहा है, बता मिटाया क्यों नहीं? अरे नहीं, मैं उससे पूछ रही हूँ, बता मिटाया क्यों नहीं है?
टाइम नहीं मिला मैम।
अच्छा भाभी झाड़ू लेके आ रही है। चलो ठीक है ठीक है ठीक है।
सो हैप्पी choti Diwali to all. ये है choti diwali की सुबह। आज का मौसम बहुत ही प्यारा हो रखा था और आज बिल्कुल भी बारिश और ठंड का मौसम नहीं था। तो सुबह सबसे पहले हमने पूरी मंदिर की सफाई करी। यहाँ पे हमने सारी मूर्तियों को, सारी फोटोज को बाहर निकाल दिया था और यहाँ पे हमने सबसे पहले करी पूजा की सफाई। आज हम पूजा में नई मूर्तियाँ स्थापित करने वाले थे, तो इसलिए पूरी यहाँ पे जोरों शोरों से तैयारी चल रही थी। हमारी मंदिर यहाँ पे पूरी तैयार हो चुकी थी और आरती पूरी समाप्त हो गई थी। उसके बाद यहाँ पे मेरी बहन ने ये छोटी सी क्लिप ली। मेरी बहन ने ये पूजा की थोड़ी बहुत वीडियो शूट करी। एक्चुअली इस बार मैं पूजा नहीं कर पाई। इस diwali हमने अपने मंदिर में ये चार मूर्तियाँ स्थापित करी। पूजा संपन्न हो जाने के बाद यहाँ पे मैंने तैयारी करी गौ माता के खाने के लिए। पहाड़ों में diwali को bagwal भी कहा जाता है। आज choti diwali के दिन हम लोग पहाड़ी लोग गायों के लिए खाने के लिए बनाते हैं। यहाँ पे हमने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था और उसके ऊपर यहाँ पे मंडवे का आटा डाला जा रहा था। हम बना रहे थे बाड़ी और झंगूरा। सो, हम जो ये बाड़ी और झंगूरा होता है इसका लड्डू बना के गायों को खिलाते हैं। और यहाँ पे बाड़ी बनाते वक्त पापा का वीडियो कॉल भी आ गया था। हम पापा से यहाँ पे बात कर रहे थे दोनों माँ बेटी। यहाँ पे मैंने पापा से बातें की और पापा को बोला कि पापा मैं भी आपको vlog में लेती हूँ। मम्मी ने झंगूरा और बाड़ी बना दी थी, पर इस बार लड्डू मैं बना रही थी। वैसे ना मुझे ये सीखना था कि यार कैसे करते हैं सारी तैयारी, कैसे कैसे बनाते हैं, क्योंकि यार मुझे ना सीखने का बहुत ही ज़्यादा मन था। बाड़ी थोड़ी चिपचिपी होती है तो इसलिए हमें पहले हाथों में पानी लगाना पड़ता है और फिर थोड़ी थोड़ी बाड़ी लेके उसका लड्डू बनाना होता है। तो ऐसे ही हम इसके सारे गोले बनाते हैं।
सो, मैंने सारी बाड़ियों के गोले बना चुके हैं मीन्स लड्डू बना चुके हैं। अब बारी आती है उन्हें डेकोरेट करने की और फिर बाद में मम्मी के साथ मैं सारी गायों को खिलाऊँगी। बस अब मैं आपको दिखाती हूँ पहले कि कैसे बने हैं वो।
सो, ये है बाड़ी और झंगूरे के लड्डू जो कि हम गायों को खिलाते हैं। वैसे ना यहाँ पे रोड में बहुत सारे गाय और सांड खुले हुए रहते हैं मतलब जिन लोगों ने छोड़ा रहता है तो मैं उन्हीं को खिलाऊँगी उन्हीं को भोग लगाऊँगी। पर भोग लगाने से पहले हम इन लड्डुओं को सजाएँगे। यहाँ पे मैंने अभी थोड़े से ही फूल लिए क्योंकि इतने ही बचे थे।
अभी मैं मम्मी का वेट कर रही हूँ। मम्मी अभी ज़रा काम कर रही है उसके बाद जब आएँगे तो साथ में हम इसे गायों को खिलाएँगे। और अभी मैंने सिर्फ़ सर में बिंदी लगाई क्योंकि मेरा मन था कि vlog बन रहा है तो यार कुछ तो कर लेती हूँ ना तो रोज़ रोज़ का ही सिंपल सिंपल हो रहा है बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। मैंने पहले <laughs> एक टॉप में ये गुड़हल का फूल लगा दिया। नहीं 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 सॉरी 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 गेंदे का फूल लगा दिया।
यहाँ पे मेरे बाड़ी और झंगूरे के लड्डू बनके तैयार है। अब मैं इंतज़ार करूँगी गौ माता की कि कब आएँगे और कब हम उन्हें लड्डू खिलाएँगे। यहाँ पे हमारे घर के बाहर एक काली कलर की गाय आ गई थी और मम्मी इसे यहाँ पे लड्डू खिला रही थी। रास्ते में छोड़ी हुई गायों को देख के थोड़ा डर भी लगता है यार, क्योंकि ये ना ये मार भी सकती है, बट यार वैसे ना प्यारी तो बहुत ज़्यादा होती है गाय। मम्मी के लड्डू खिलाने के बाद मैंने भी यहाँ पे गाय को लड्डू खिलाया और यहाँ पे मेरी मम्मी गाय को प्यार कर रही थी। गाय को सहलाने से ना गाय शांत भी हो जाती है और गाय को ऐसा फील होता है कि हाँ जो सामने वाला है वो मुझे प्यार कर रहा है, प्यार दिखा रहा है मुझे। यहाँ पे मैं गाय के साथ खेल भी रही थी, मुझे ना पर थोड़ा थोड़ा डर भी लग रहा था। गाय को भोजन कराने के बाद अब बारी आ गई थी हमारे खाने की। मैं यहाँ पे आज सुबह बना रही थी पकौड़ी। गोभी का सीज़न आ गया है तो मैं यहाँ पे गोभियों के पकौड़ी बना रही थी।
गोभी।
वैसे मैंने मिक्स पकौड़ी बनाई थी, प्याज, गोभी और आलू की। वैसे जब त्यौहार का दिन होता है ना तो घर में ना तेल में बनी हुई चीज़ तो ज़रूर बनती है, काफ़ी शुभ माना जाता है उसे।
वैसे
यहाँ पे हमारे पकौड़े बनके तैयार थे और पकौड़े के साथ साथ हमने यहाँ पे पूरियाँ भी बनाई थी। मम्मी यहाँ पे पूरियाँ बेल रही थी और मैं बना रही थी। यहाँ पे हमारा ब्रेकफास्ट तैयार था। हमने इतना सारा इसलिए बनाया था क्योंकि यार मेहमान आ जाते हैं तो उनको भी देने के लिए हो जाता है। और खाना बनाने के बाद ऐसी हो जाती है हालत, तो मेरी ऐसी हालत हो गई थी। वैसे ना मैं बहुत थक गई थी क्योंकि यार इतना ज़्यादा भयंकर किचन में काम था ना। और यहाँ पे मेरी छोटी बहन को मस्ती चढ़ रही थी, जब देखो बस मजाक करती रहती है ये।
चाय पीनी है मैंने चाय पीनी है मैंने चाय पीनी है। मैंने चाय पीनी है मैंने चाय पीनी है मैंने चाय पीनी है मैंने चाय पीनी है चाय पीनी है मैंने चाय पीनी है।
मस्ती मजाक हो जाने के बाद मैंने सबसे पहले करी पेट पूजा। यार वैसे ना बहुत भूख लग गई थी यार, काम करते करते बहुत ज़्यादा भूख लग जाती है वैसे। <laughs> मुझे तो कुछ ज़्यादा ही लगती है। choti diwali की सुबह ख़त्म होने के बाद अब यहाँ पे रात का नज़ारा बहुत ही सुंदर था। सबने अपनी लाइट्स खोल रखी थी घर की और ऐसा लग रहा था कुछ बाहर का व्यू।
सो, फ़िलहाल अभी मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ vlog और स्लो मोशन बनाने के लिए मैंने ये ड्रेस पहनी थी। वैसे तो मैं कल ये ड्रेस पहनने वाली हूँ अच्छे से जिस पर मैं रंगोली और फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करूँगी अपने फ्रेंड लोग के साथ। बट अभी ये मैंने सिर्फ़ और सिर्फ स्लो मोशन में बना रही थी तो उसके लिए मैंने ये ड्रेस पहनी है। So first of all happy Diwali to all वैसे हाँ तो लेट हो गई है और बच्चे यहाँ पे बच्चे यहाँ के पटाखे फोड़ रहे हैं। खैर मुझे पटाखों से डर लगता है तो मैं तो नहीं फोड़ूंगी।
यहाँ मेरे घर में भी दी के बच्चे आ रखे थे और वैसे ना यहाँ पे लक्ष्मी पूजा हो चुकी थी, बट वही मैंने आपको बताया था कि मैं पूजा नहीं कर सकती थी तो इसलिए मैंने शूट नहीं किया। और थोड़ी देर बाद मैं यहाँ बाहर अपने दोस्त के साथ मस्ती करने चली गई थी। वैसे तो बड़ी मस्ती बड़ी diwali के दिन होगी।
और मुझे बताना मैं कैसी लग रही हूँ। ये है मेरे घर का। वैसे मैं कल बड़ी diwali में भी यही ड्रेस पहनने वाली हूँ। कौन सा कोई देख रहा है। सो, मिलते हैं अब diwali के vlog में। मैं इस vlog को यहीं एंड करती हूँ। सो, फाइनली हम choti Diwali बना के आ चुके हैं। मतलब मैं मेरी बहन फैमिली सब। क्या बोलती हूँ। खैर तो मेरा तो बहुत अच्छा रहा धनतेरस का दिन और choti Diwali का दिन। आप लोगों को भी बहुत अच्छा रहा होगा। और मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ अब कल के लिए diwali के दिन, क्योंकि ना मुझे रंगोली बनाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और मैं बड़ी diwali के दिन ही रंगोली बनाती हूँ। choti Diwali के दिन भी बना सकते हैं पर मैं नहीं बनाती हूँ क्योंकि बच्चे लोग ख़राब कर देते हैं पूरी रंगोली और जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं तो वो भी कभी कभी आ जाते हैं तो वो भी ख़राब कर लेते हैं इसलिए। और बस ये था मेरा आज का दिन। मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा bagwal के दिन गायों को खाना खिला के। अभी कुछ चीज़ें बची भी हैं, वो मैं अब वो जो बनाई थी ना मैंने लड्डू, वो मैं अभी कुछ बचे हैं तो वो मैं गायों को कल बड़ी diwali के दिन भी खिलाऊंगी और गोवर्धन पूजा होती है उस दिन भी हम उसे खिलाते हैं। तो अगर वो बच भी जाते हैं ना तो वो हम उस टाइम खिला देते हैं गायों को। तो मेरा आज का दिन और मेरा ये फर्स्ट जो एक्सपीरियंस था bagwal का वो बहुत अच्छा रहा। अब ना जब भी diwali होगी तो मैं हर bagwal हर choti Diwali के दिन ये ज़रूर करूँगी कि मैं गायों के लिए वो लड्डू बनाऊँगी और उनको दूँगी। पहले तो मम्मी लोग करते थे बट अब मैं भी करूँगी क्योंकि अब टाइम आ चुका है ये सब चीज़ें सीखने का।
ऐसा मुझे लगता है। So yeah that's all for today I hope कि आपको मेरा ये vlog अच्छा लगा होगा। मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ वैसे। फेस्टिवल का टाइम ना बहुत ज़्यादा टायर्डनेस हो जाती है, घर का काम करना, फिर कॉलेज का काम मैनेज करना और एडिटिंग को मैनेज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जो मैंने अभी आईफोन की वीडियो डाली है ना कैमरा टेस्टिंग की, ये भी मैंने रात को कल धनतेरस के दिन एक बजे रात को एडिट किया, तब जाके अपलोड किया। तो भाई इतना ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। खैर स्ट्रगलिंग फेस में अगर हम स्ट्रगल करें तो उसका फ्रूट हमें बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है। सो या अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो subcribe ज़रूर करना और like एंड share ज़रूर करना, चाहे बेइज्जती के लिए share करना पर करना ज़रूर। बाय I hope कि आपको मेरा vlog अच्छा लगा हो।